हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम gunankhand निकालना सिखलाने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। हमको उम्मीद है कि यदि आप इस वीडियो को फुल वॉच कर लेते हैं तो आज के बाद gunankhand निकालने को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम एकदम बेसिक से gunankhand निकालना बतलाएंगे। तो चलिए देखिए, gunankhand कुछ इस प्रकार से दिया रहता है, एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस तीन। अब चलिए, अब आपको हम बतला दें कि gunankhand किस किस तरीका से दे सकता है। तो देखिए, जैसा यह gunankhand दिया हुआ है ना, एक्स स्क्वायर, देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस तीन, इसको कभी-कभी इसी इस तरीका से भी दे सकता है, इसलिए ध्यान दीजिएगा। पहले क्या कर दिया जाएगा, देखिए यह बीच में दो एक्स है ना, तो पहले दे देगा दो x plus x square minus तीन, तो इस तरीका से भी दे देगा। तो अगर इस तरीका से भी दे, दे देगा ना, तो आप जानिएगा कि यही है। इसको इस तरीका से सजा लीजिएगा। आप कैसे सजाएंगे, तो पहले क्या कीजिएगा ना, एक्स का, एक्स का जिसमें, जिस पर अधिक पावर होगा उसको पहले लिख, देखिए एक्स के पावर दो, सबसे अधिक दो है पावर ना, तो एक्स को पहले लिख दीजिएगा, यानी कि एक्स पे जिसका पावर अधिक होगा ना उसका पहले। तो देखिए एक्स का पावर दो अधिक है तो इसको पहले। उसके बाद देखिए यहाँ पर देखिए टू एक्स, तो इसके बाद टू एक्स। अब देखिए यह माइनस तीन है ना, सबसे कम इसका पावर है। इसमें भी आप सोचते होंगे कि इसमें एक्स नहीं है, लिखा हुआ है माइनस तीन, तो आप सोच रहे होंगे कि इसमें एक्स के पावर तो कुछ है ही नहीं है, इसमें है एक्स के पावर जीरो है। आप जानते हैं कि एक्स के पावर जीरो का मान एक होता है, इसलिए एक में गुणा होगा तो माइनस तीन ही होगा। तो देखिए उसके बाद क्या हो जाएगा, माइनस तीन। तो इस तरीके से आप सजा लीजिएगा ताकि यह gunankhand निकालने में आपका आसानी हो जाए। चलिए देखिए, तो देखिए इस gunankhand को निकालते वक्त सबसे पहले स्टेप में क्या करना होता है, इस पर ध्यान दीजिएगा। देखिए सबसे पहले क्या करना होता है ना, इस पहले वाले में और अंतिम वाले में गुणा करना होता है, यानी कि एक्स स्क्वायर से और तीन में गुणा करना होता है। यानी कि देखिए यह एक्स स्क्वायर है ना, इसमें और तीन में गुणा करना होता है। इस तीन में तीन नहीं है, एक्चुअल में यह माइनस तीन है। तो चलिए गुणा कराइए। तो चलिए हम यहाँ पर गुणा कराएं। देखिए देखिए एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे किस में, माइनस तीन में करेंगे ना, तो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, ये इतना आ जाएगा ना। तो अब क्या कीजिएगा अपना, अब इसको एक्स स्क्वायर को भूल जाइएगा और माइनस को भी भूल जाइएगा, सिर्फ तीन को याद करिएगा। किसको, तीन को, तीन को। और तीन का ऐसा gunankhand आप लोगों को निकाल देना है, ऐसा दो gunankhand निकालना है कि उसको जोड़ने या घटाने पर यह दो आ जाए और गुणा करने पर यही आए। तो चलिए करिए। देखिए तीन में ले जब एक को घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब देखिए तीन में एक से गुणा कराइए, तीन आ जा रहा है, यानी कि gunankhand फाइनल हम लोगों को होगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए तीन माइनस एक, समझ में आया। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ दो नहीं लिखेंगे, देखिए किस प्रकार लिखेंगे। यहाँ पर इसको हम इस प्रकार अब लिखेंगे, हल कीजिए इसको।
यह एक्स स्क्वायर है तो इसको इसी तरह रहने देंगे, एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्लस है तो प्लस को इसी तरह रहने देंगे। अब इस दो को नहीं लिखेंगे, अब हम लिखें तीन माइनस एक इंटू यह एक्स है ना तो एक्स को इसी तरह रहने देंगे, इंटू एक्स, और माइनस यहाँ पर क्या हो जाएगा तीन। अब चलिए अब इसको हल करते जाएंगे, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए यह एक्स स्क्वायर है ना तो एक्स स्क्वायर को इसी तरह रहने देंगे, प्लस है तो प्लस को इसी तरह रहने देंगे। अब देखिए एक्स से अब गुणा कराएंगे, एक्स से गुणा होगा तीन में तो कितना होगा थ्री एक्स, यह आप जानते होंगे। अब एक्स से गुणा होगा माइनस एक में तो क्या आ जाएगा माइनस एक गुणे एक्स, यानी कि माइनस एक्स, एक में एक्स ले गुणा होगा तो एक्स ही होगा। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस तीन है ना तो माइनस तीन को इसी तरह रहने देंगे। अब देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा, ध्यान दीजिए। अब यहाँ पर देखिए इसमें कॉमन देखना है और इसमें कॉमन देखना है, यानी कि हम लोगों को कॉमन निकालना है। देखिए x square plus three x में कॉमन निकालेंगे और इसमें एक्स माइनस तीन में कॉमन देखेंगे, यानी कि माइनस एक्स और माइनस तीन में कॉमन देखेंगे। तो देखिए अगर आप एक्स स्क्वायर या प्लस थ्री एक्स में कॉमन दिख रहे हैं तो क्या दिख रहा है, सिर्फ एक्स कॉमन दिख रहा है, कितना एक्स, तो एक्स को कॉमन कीजिए। यहाँ पर हम एक्स को कॉमन कर रहे हैं, एक्स को कॉमन कर रहे हैं। तो देखिए जब हम एक्स को निकाल लेंगे, देखिए एक्स स्क्वायर में एक एक्स निकल गया तो क्या बच गया, एक्स बच गया। अब यहाँ पर ध्यान दिए प्लस देखिए थ्री एक्स मतलब कि तीन गुणे एक्स, तो एक्स तो निकल गया तो यहाँ पर क्या बच गया, तीन बच गया। अब इसमें ले कॉमन निकालिए, एक्स माइनस तीन में ले, यानी कि माइनस एक्स माइनस तीन में ले कॉमन निकालिए तो माइनस एक कॉमन होगा। देखिए किसी भी संख्या या अंक में कुछ कॉमन नहीं दिखता है ना तो उसमें सिर्फ एक कॉमन दिखता है, तो एक कॉमन निकालिए, यानी कि माइनस एक कॉमन निकालेंगे तो माइनस एक तो निकाल लिए, तो अंदर क्या हो जाएगा एक्स, और यह माइनस है ना तो बाहर माइनस आ गया तो अंदर का चिन्ह बदल जाता है, तो अंदर हो जाएगा प्लस थ्री। अब देखिए इतना आ गया। यदि आप ध्यान दीजिए अगर यह मान x plus three x plus three, देखिए दोनों समान है ना, यदि यह आपका समान आ जाए ना, यह बोला अगर इस प्रकार कीजिएगा, अगर यह मान आपका समान आ जाए तो आप जानिए कि आपका gunankhand बिल्कुल सही है, अन्यथा गलत है। इस बात पर ध्यान दीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, x plus three x plus three को ही हम कॉमन कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर कॉमन कीजिए, एक्स प्लस थ्री को कॉमन कर रहे हैं तो अंदर क्या बच जाएगा, देखिए एक्स प्लस थ्री निकल गया, पहले था एक्स गुणे एक्स प्लस थ्री, तो एक्स प्लस थ्री निकल गया तो क्या बच गया एक्स, तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे एक्स। अब देखिए यहाँ पर ए देखिए एक माइनस एक गुणे एक्स प्लस थ्री, तो एक्स प्लस थ्री तो निकल गया तो क्या बच गया माइनस एक। तो फाइनल हम लोगों का यही आंसर आ जाएगा, यानी कि gunankhand जब एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस तीन का जब gunankhand करेंगे तो यही आएगा x plus three into x minus one, यही आपका gunankhand आ जाएगा, यही हम लोगों को आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आसानी से आप भी gunankhand निकाल सकते हैं।
तो सबसे पहले हम क्या किया, पहले क्या किया, शुरू वाले और अंतिम वाले हम गुणा कर दिए। अब जितना आया उसको ऐसे दो गुणनखंड निकाले कि जोड़ने या घटाने पर यह बीच वाला आना आना चाहिए। देखिए यहाँ पर यदि तीन में ले माइनस एक को घटा देंगे तो दो आ जाएगा, दो एक हो जाएगा, कुछ परिवर्तन नहीं हुआ। तो इस प्रकार आसानी से बना सकते हैं। तो यदि इस वीडियो को अंत तक देखे होंगे तो हमको उम्मीद है कि पूरा एकदम समझ में आ गया होगा। अगर लगता है थोड़ा भी कन्फ्यूजन है तो फिर इस वीडियो को शुरू से देख सकते हैं, एक दो बार देखिए आपको समझ में आ जाएगा। चलिए इस वीडियो से थोड़ा भी आपको हेल्प हुआ होगा या थोड़ा भी समझ में आया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर ऑल बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिएगा।